नमस्कार, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। लोकतंत्र में संस्थाओं की साख सबसे अधिक महत्वपूर्ण होती है, लेकिन तब क्या जब संस्थाओं की साख कमजोर होने लगे। जनता का भरोसा संस्थाओं पर सबसे अधिक होता है। कैग भारत सरकार की खरीदारी का मूल्यांकन करता है, लेकिन तब क्या जब खरीदारी में कीमत को ही गायब कर दे। कैग की राफेल से जुड़ी रिपोर्ट के साथ यही हुआ है। आखिरकार ये पूरी रिपोर्ट क्या कहती है, इन सारे विषय पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं राफेल पे सबसे पहले खुलासा करने वाले पत्रकार रवि नायर। तो रवि नायर, पहला सवाल तो यही बनता है कि कैग रक्षा मंत्रालय से कहती है कि आखिरकार हम प्राइस को क्यों छुपा लें, पहली बार में 5 फरवरी को, लेकिन अचानक से मान भी जाती है कि प्राइस को छुपा करके रिपोर्ट प्रस्तुत की जाएगी। आपको लगता है कि कैग की यह रिपोर्ट ऑथेंटिक है?
रिपोर्ट तो ऑथेंटिक ही है, CAG का ही रिपोर्ट है। रिपोर्ट का ऑथेंटिसिटी में कोई डाउट तो है नहीं, लेकिन ये रिपोर्ट्स जवाब जो देना चाहिए वो नहीं दे रहा है, बल्कि ज़्यादा सवालें खड़ी कर रहा है। लाइक नवंबर में जब सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा था रफाल के बारे में, नवंबर में गवर्नमेंट ने लिख के दे दिया, एक सील्ड कवर में लिख के दे दिया दैट जो भी रिपोर्ट आएगा CAG का उसमें प्राइस रिडैक्ट होंगे। सो रिपोर्ट रिडैक्ट करना है नहीं करना है CAG को तैयार करना था, गवर्नमेंट कौन कौन है बोलने के लिए। सो, वैसे आ गया तो हमें कैसे पता चलेगा CAG को गवर्नमेंट ने एक्चुअल फिगर दिया है नहीं दिया है। सबसे पहला सवाल ये आ रहा है दैट नवंबर में, आज से चार महीने पहले, सरकार को कैसे पता था ये प्राइस रिडैक्ट होगा,
हम्म,
ये प्राइस मिटा के CAG रिपोर्ट आएंगे, सरकार को कैसे पता था?
अच्छा,
सो, मतलब ये सारा प्री प्लान है, पहले प्लान करके रखा हुआ है। उन्होंने, उनको वो चाहते ही नहीं इसका प्राइस बाहर आ जाए। सो, आप एक बात बताओ, इस डील में सब कुछ सही है, सब कुछ परफेक्ट है, फिर छुपाना किस बात की?
छुपाना किस बात का? हाँ
एक <clears throat> आप जो छुपा रहा है, प्राइस छुपा रहा है, इस आप रिपोर्ट में देख लो, इसमें ग्यारह डील्स की डिटेल्स दिया हुआ है।
हाँ, हम्म, हम्म हम्म, बिल्कुल बिल्कुल, यही महत्वपूर्ण था।
आप वही पूछने वाले, ग्यारह डील की डिटेल्स दिया हुआ है।
हाँ हाँ, ये रिपोर्ट है, पूरी की पूरी रिपोर्ट है।
हाँ जी, इसमें ग्यारह डील्स की डिटेल्स है।
हाँ, Indian Airforce ने जितने भी एक्विजिशन किए हैं उसके 11 रिपोर्ट दिए हुए हैं, 11 मसलों के। हाँ,
इस ग्यारह रिपोर्ट में दस डील्स की प्राइस पूरा दिया हुआ है, सारे डिटेल्स दिया हुआ है, सिर्फ इसके प्राइसेस नहीं है।
नहीं दिया गया। यहाँ पे राष्ट्रीय सुरक्षा आ गया।
क्यों नहीं है?
हम्म
क्यों नहीं? सो, बाकी जो मसले में सुरक्षा की बात है नहीं क्या? सिर्फ इसमें क्यों? ये सारा एयरफोर्स का ही है।
हम्म।
एक दस हर एक डिटेल्स का आई मीन आप हेलीकॉप्टर्स का है ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट्स का है जो ट्रेनर एयरक्राफ्ट्स का सब कुछ सारा डिटेल्स दिया हुआ है। सो, इसमें क्या कोई सिक्योरिटी है नहीं? सिर्फ इसी इसी डील में सिक्योरिटी इतना क्यों?
अच्छा।
दूसरी एक और चीज, आप जो छुपा रहे हैं, सरकार जो छुपा रहा है, इसका कीमत चुका रहा है। कीमत क्या है? पैसा। ये पैसा कहाँ से जाता है? ये पैसा हमारा पैसा है, आपका और मेरा है।
हमारा है पैसा,
जो टैक्स पे करता है, आप आप जाके ना एक एक आप कुछ भी ले लो, एक लोफ ब्रेड ले लो, जो आप बेसिक जो टैक्स देता है, हर एक आदमी, कोई भी एक चीज लेने वाला हर एक आदमी टैक्स पे करता है। एक टैक्स पेयर का मनी है। जब टैक्स पेयर का पैसा गवर्नमेंट खर्चता है, उनको वो खुले में बोलना चाहिए, लोगों को पूछना चाहिए। सरकार हमें जवाब देना चाहिए, हम सरकार को नहीं, क्योंकि हम टैक्स देते हैं। सरकार हमारे पैसा यूज करता है। इन्होंने पैसा दिया, हमारा पैसा है, हमसे क्यों छुपा रहे हैं?
अच्छा, तो अब दूसरा सवाल ये कि जितने रिपोर्ट सारे आए इसको लेकर के, बहुत सारे रिपोर्ट आते रहे हैं, हिंदू में लिखा आपने, बहुत सारी रिपोर्ट लिखी, और भी पत्रकारों ने लिखा, उन सारे रिपोर्टों को छोड़ दें तो आखिरकार इसमें नया क्या है जो नया निकल के सामने आया?
इसमें नया यह है दैट प्राइस नहीं किया। <laughs> सबसे सब, आज हिंदू हिंदू न्यूज़पेपर में एक रिपोर्ट आया था सुबह, उसमें जब इंटरनेशनल नेगोशिएशन टीम था, नेगोशिएटिंग टीम था, उसमें सबसे टेक्निकल जो तीन मेंबर्स थे, उन्होंने एक डिसेंट नोट रखा था। डिसेंट मतलब उन्होंने एक डिसीजन को अपोज की, जो प्राइस का जो डिसीजन को अपोज किया था। इस, इसके लिए हमें थोड़ा सा और पीछे जाना पड़ेगा चाहिए। अभी जो इसमें जो प्राइस दिखाया है सेवन पॉइंट, इसमें नहीं दिखाया बट वैसे जो प्राइस बाहर आया हुआ है, सरकार ने खुद Parliament में एक बार बोला था पिछले साल फरवरी में, 7.88 बिलियन का जो प्राइस बोला हुआ है, इस जो हिंदू में आज रिपोर्ट आया उसके मुताबिक ये पता चल रहा है दैट ए प्राइस जब प्राइम मिनिस्टर मोदी ने अनाउंस किया था उसी टाइम ही तैयार हुआ था। सो, इस रिपोर्ट में, उस रिपोर्ट उस उस जो आज जो हिंदू में रिपोर्ट आया जो लीक डॉक्यूमेंट्स के मुताबिक, वो एक क्लियर कर रहा है, दसों ने एक ही प्राइस दिया, उस प्राइस से एक पैसा कम नहीं किया उन्होंने। सो, हमारे गवर्नमेंट जो बोल रहा है ए प्राइस बेस्ट प्राइस किया, पहले जो वाला डील से कम किया, उतना कम किया, इतना कम किया, कहाँ कम हुआ? उन्होंने एक ही प्राइस तैयार किया। हमारी जो नेगोशिएशन टीम ने एक नेगोशिएटिंग कमेटी ने एक एक प्राइस तैयार किया था, बेंचमार्क प्राइस, उससे ऑलमोस्ट 56% ऊपर हम पैसा दे रहे हैं, राइट? प्राइस कहाँ कम है?
ठीक। लेकिन आपकी जो सारी बातें हैं वो तो बातें अपनी जगह पे हैं। ये जो पन्ना दिखा रहा है इस रिपोर्ट का, वो तो ये कह रहा है कि 2.86% कम में ये डील किया गया है, और उसके साथ और भी चीजें इसको पढ़ने पे निकल के आती हैं कि डील इतने रुपए कम में भी किया गया है, कोई सॉवरेन गारंटी नहीं है, कोई एस्क्रो अकाउंट नहीं है।
आप एक बात बताओ, <clears throat> आप एक बात बताओ, इसके मुताबिक जो ये प्राइस बोला हुआ है 2.8 परसेंट, दो दो प्रतिशत आठ आठ दो दो दशमलव आठ प्रतिशत प्राइस कम किया है, कीमत कम किया है, एक कौन सी कंपैरिजन के साथ किया हुआ है,
हाँ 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 हमारे दर्शक देखें, कोई कंपैरिजन नहीं है, ये पूरा का पूरा पेज खाली है और यहाँ पे सीधे लिख दिया गया है।
राइट? वो हाइट सो हमें नहीं पता।
हाँ हाँ
ओके, हम एक मिनट के लिए इसको साइड पे रख लेते हैं। अभी इतना हमें पता है क्योंकि बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स मैं भी एक्सेस कर चुका हूँ, मैं न्यूज़ क्लिक में लिख चुका हूँ बहुत बार, बहुत खुलासा किया है इधर। जो गवर्नमेंट का सरकारी डॉक्यूमेंट्स के मुताबिक इस डील में कोई गारंटी नहीं दिया। जो डिफेंस डील में क्या होता है, जब प्राइस पैसा एडवांस में देते हैं, सो इधर जो गवर्नमेंट एक सॉवरेन गारंटी देता है, गवर्नमेंट की गारंटी देता है, सपोज कुछ गलत हो गया हम जिम्मेदार हैं। इस डील में वो गारंटी है नहीं। एक नहीं तो जिस कंपनी जो ये मैन्युफैक्चरिंग करता है, बनाता है इस जहाज़ को, उनको एक उनसे बैंक गारंटी लेते हैं। इस डील में वो भी नहीं है। सपोज इस डील में आप नॉर्मल डील की तरह बैंक गारंटी होता है तो आप सोच लो 2016 में ये डील साइन किया था, ये डील एंड होगा 2022 में, छः साल की डील। जब बैंक गारंटी देता है क्या होता है, वो मैन्युफैक्चरर बोलता है बैंक गारंटी तो हम देंगे, लेकिन इस बैंक गारंटी का एक चार्ज होता है, वो आपको देना पड़ेगा। सो, मतलब वो इंडिया को देना पड़ेगा। सो सपोज इंडिया वो बैंक गारंटी का एनुअल चार्जेस देते हैं छः साल के लिए, द बेयर मिनिमम वो चार्जेस आता है 7.8 परसेंट। आप इसके साथ उसको जोड़ लो। सो बेसिकली ये 2.8 परसेंट इसलिए कम आ रहा है क्योंकि इसमें बैंक गारंटी नहीं है। बैंक गारंटी होता ये पाँच फाइव परसेंट ऊपर होता प्राइस। नाउ जब हम प्राइस की बात करेंगे तो जब मिस्टर अरुण जेटली ने, श्री अरुण जेटली ने बोला था दैट पहले वाला डील से 20 प्रतिशत प्राइस कम है, याद होंगे आपको।
कम है, बिल्कुल बिल्कुल,
निर्मला सीतारामन जी ने बोला था दैट द प्राइस नौ प्रतिशत प्राइस कम है।
कम कम है, हाँ हाँ
दसों का जिस कंपनी जो है मैन्युफैक्चर करता है उनका जो सीईओ है उन्होंने बोला था इसका प्रतिशत जो सीतारामन जी ने बोला था मिसेस सीतारामन ने जो बोला था वही उन्होंने बोला नौ प्रतिशत प्राइस प्राइस कम है। प्राइस कहाँ कम है? CAG पैंतालीस।
रविशंकर प्रसाद तो पचास फ़ीसदी कह दिए, पैंतालीस कह दिए।
हाँ सो इसमें तो देखो आप टू पॉइंट एट परसेंट एक और चीज़ है इधर।
हाँ, टू पॉइंट
उन्होंने बोला था दैट इमरजेंसी में परचेज कर रहे हैं सो पहले आएंगे। वो जो पहले अठारह एयरक्राफ्ट आने वाले थे उसके मुताबिक ये जल्दी में आएंगे इमरजेंसी परचेज है। CAG रिपोर्ट क्या बोल रहा है? CAG रिपोर्ट बोल रहा है दैट पहले सेवेंटी टू बहत्तर महीनों में आना था ये आएंगे इकहत्तर महीनों में।
<laughs>
सो, एक तरीके से मजाक बना के रखा है।
बिल्कुल।
ये रिपोर्ट पढ़ने के बाद मुझे ऐसा लगा दैट गवर्नमेंट कुछ छुपाना चाहता है। गवर्नमेंट को जो ये डील है इसमें बिल्कुल कुछ छुपाना है नहीं तो ऐसा काम नहीं करता।
हम्म, तो ये तो रहा कीमतों के मसले पर। कुछ और जो टेक्निकलिटीज हो सकती हैं जो इससे लेकर के थी, उन मसलों पर अगर कुछ आपको डिस्क्रिपेंसी यहाँ पे दिखी हो, कुछ कमियां।
देखो बेसिकली ऐसे हम बोलेंगे तो हम बहुत डीप जा सकते हैं उसमें बहुत टाइम लग जाएगा। वो अगले बार करेंगे क्योंकि ये ये, ये इधर ख़त्म नहीं हो रहा है। रफाल मामले के बारे में जो भी ये मोदी गवर्नमेंट जो भी करता है वो सवाल नहीं देते वो सॉरी वो जवाब नहीं देते वो ज़्यादा सवाल पैदा करता है। इसमें भी वही हुआ है राइट। सो इसमें देखो एक तो ये हो गया प्राइस का हो गया। दूसरा जो सुप्रीम कोर्ट में इन्होंने जो चार महीने पहले लिख के दिया ये रिडैक्ट करके आएंगे सो मतलब पहले ही तैयार करके रखा हुआ था वो एक पार्ट हो गया। तीसरा जो ये डिस्काउंट और जल्दी आएंगे बोला था वो तो नहीं हो रहा है ठीक है जी इसके मुताबिक तो नहीं हो रहा है। चौथा पॉइंट ये हो गया दैट आप सुरक्षा की बात कर रहे हैं टोटल ग्यारह डीलें की है एक ग्यारह डीलों में से दस का प्राइस आप दे सकते हैं और एक का प्राइस आप छुपाया है। और एक मज़ेदार बात यह है इसमें जो टोटल इसमें सबसे आगे लिखा होगा आपने पढ़ा होगा एक टोटल वैल्यू है डीलों का वो नाइन्टी फाइव थाउजेंड करोड़ का है पचानवे करोड़ पचानवे हज़ार करोड़ रुपए का है।
करोड़ का, हाँ।
उसमें से आप जो जो मेंशन किया हुआ है बाकी डीलें उसकी कीमतें आप कम करके जाओ जो रफाल का प्राइस आ रहा है करीब साठ हज़ार सात सौ करोड़ रुपए का
हम्म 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 मैंने बहुत सबसे अधिक इसी का।
ठीक है जी वो ठीक है लेकिन इधर तो छुपाया है
हाँ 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 हाँ
उधर प्राइस दे दिया टोटल प्राइस बाकी सबका प्राइस दे दिया और सिर्फ इसका प्राइस छोड़ दिया।
छोड़ दिया।
सो कॉमन सेंस की बात है आप बाकी सारा टोटल अमाउंट से आप बाकी सारा निकाल दो सो प्राइस क्या आ रहा है आपके पास?
बात है कि ये कितने का बड़ा डील होगा।
<laughs> अच्छा, और ये जो ऑफसेट कंपनी का मसला था Anil Ambani से जुड़ा हुआ, उसके संदर्भ में कुछ बातें?
वो तो दिया ही नहीं है।
बिल्कुल नहीं।
ऑफसेट का तो CAG रिपोर्ट आया नहीं है। देखो इसमें ना आ, इसमें भी दो चीज़ें हैं। इस गवर्नमेंट के Parliament में आज आखिरी दिन है,
हम्म हम्म आखिरी दिन प्रस्तुत किया इसे। हाँ,
इसके बाद मोदी सरकार की एक Parliament सेशन होगा नहीं, हो सकता है दोबारा जीत के आ जाए तब। सो, आज के दिन इसको Parliament में प्रस्तुत किया है, राइट। अभी ये पीएसी पे जाएंगे, पीएसी इसको पीएसी तो CAG को भी बुला सकता है, डिटेल्स मंत्रालय से पीएसी मांग सकता है। वो जब तक पूरा करके बाहर आएंगे तब तक तो इलेक्शन आएगा, फिर पता नहीं क्या है। सो, इस सरकार के टाइम पे ऑफसेट का जो रिपोर्ट है Anil Ambani को गया जो भी है वो आएगा नहीं बाहर। तो इनको कुछ छुपाना नहीं है।
आपने तो सबसे अधिक Rafale पे लिखा है, ये रिपोर्ट रख लें अपने पास और जितना आपने लिखा है, तो आपको क्या लगता है कि इस मसले का अंत कहाँ तक होगा, कहाँ पे जाके होगा?
देखो गवर्नमेंट सही है, जो गवर्नमेंट बोल रहा है सच बोल रहा है, सही बोल रहा है, सो डरता क्यों है? एक इंक्वायरी करने के लिए JPC का इंक्वायरी करेंगे तो सिर्फ अपोजिशन पार्टी के लोग नहीं होते उसमें, रूलिंग पार्टी के भी लोग होंगे। एनडीए में लोग हैं अभी भी, है ना। शिवसेना अपोज कर रहा है लेकिन ऑफिशियली तो एनडीए में ही है, छोड़ा नहीं है अभी, धमकी देता है लेकिन अभी तक छोड़ा नहीं है, राइट। अकाली दल है, सो सबके मेंबर्स होंगे, BJP के मैक्सिमम मेंबर्स BJP के ही होंगे, राइट। सो एक JPC क्यों नहीं बिठाते?
तो ये थी Rafale पे रवि नायर जी से बातचीत। इतनी मोटी रिपोर्ट, लेकिन कीमतों के बारे में बात की जानी थी और कीमतों का इसमें कोई जिक्र ही नहीं है। शुक्रिया रवि नायर जी बात करने के लिए हमसे, और आप देखते रहिए न्यूजक्लिक।
Thank you.
शुक्रिया।